गोपाल जी का प्रार्थना है जिसको पढ़ लेने मातर से गोपाल जी प्रिशन हो जाते हैं। इसलिए इस प्रार्थना को अवश्य पढ़ें या सुनें उतना ही फ़ल दायक होगा। आज एकादसी है दोस्तों, एकादसी के दिन गुपाल जी का पूजा करना अति उत्तम होता है, उन्हें पीला वस्तर और पित्तर ये पीला फल फुल जैसा भी आपके पास जो सामर्थ हो, उसब चपा करके उनका विद्वत पूजा करके और ये गुपाल प्राथना अवश्य पढ़ें, अगर किताब नहीं है तो इसे वीडियो को भी चालू करके आप योग अवश्य सुनें, इससे पूण फल की प्राथि होगी खरार विंदे नपदार विंदं मुखार विंदे विनिवेश यंतं, वटश्य पत्रश्य पुटेश यानं बालं मुकुंदं मनसाश्मरामी स्रीक्रेष्न गोबिंद हरे मुरारे नाथ नारायन वाशुदेवा जिवे पिवस्वा मृतमेत देवा गोबिंद दामो दर्माधवेती गोबिंद दामो दर्माधवेती विक्रेतु कामा किल गोपकन्या मुरारी पादार पित चेत ब्रेते गोबिंद दामो दर्माधवेती गोबिंद दामो दर्माधवेती ग्रिहे ग्रिहे गोप बधुक दंबा सर्वे मिलित्वा समवाप्ययोगं पुन्यानि नामानि पठंति नित्यं गोबिंद दामो दर्माधवेती गोबिंद दामो दर्माधवेती सुखं सयाना निले निजेपी नमानि विष्णु प्रवदंति मर्ष्या तेली सितं तन्मयातं ब्रजंती गोबिंद दामो दर्माधवेती गोबिंद दामो दर्माधवेती जिहवे सदय भज सुन्दरानि नामानि कृष्ण अश्यमनुहरानि समास्त भक्तार्ति विनाशनानि गोबिंद दामो दर्माधवेती गोबिंद दामो दर्माधवेती सुखा वसाने इदमे वशारं दुखा वसाने इदमे वगें बेहा वसाने इदमे वजाप्या गोबिंद दामो दर्माधवेती गोबिंद दामो दर्माधवेती स्रीक्रेष्ण राधावर गोफुलेश गोबिंद गोबर धन नाथ विष्णू जिहवपिवश्वा मृतमेत देव गोबिंद दामो दर्माधवेती